नमस्कार। Expert के अनुसार हमें बच्चों के माइंड को क्रिएटिव बनाना है, उनके सोचने समझने की एबिलिटी को ग्रो करना है, जिसके अनुसार बच्चे सोचें, समझें और रट्टे की प्रवृत्ति से दूर रहें। बच्चे नए नए चीज़ों का आविष्कार करने के लिए उनके माइंड को पहले बेसिक से ही उसके माइंड को क्रिएटिव करना होता है। और इसका सबसे फर्स्ट स्तर छः से बारह साल की आयु के बच्चों को ध्यान में रखकर कुछ worksheet तैयार की जाती है हमारे expert के द्वारा, जिससे कि बच्चों की सोचने समझने की शक्ति बढ़ सके, रट्टे के, की अवधारणा से दूर रह सके। सोचने समझने की शक्ति को विकसित करने के लिए आपके सामने हम कुछ worksheet को भेज रहे हैं, जिससे बच्चा कुछ उसको समझे और आप भी घर पर बच्चों से इस टाइप के क्वेश्चन पूछ सकते हैं, उन्हें समझने के लिए कह सकते हैं। आसपास में जैसे हमारे पास किचन के बहुत सारे बर्तन होते हैं, उन्हें काउंट कीजिए, उनसे हल्के और भारी के बर्तनों में कंपैरिजन करना सिखाइए। घर में कुछ भी चीज़ रखते हैं, उन्हें कम और ज़्यादा का कैसे होता है, ये कम है, ये ज़्यादा है, ये इससे कितना कम है, ये इससे कितना ज़्यादा है, ये हम उसकी अभ्यास करवा सकते हैं। आइए हम इस इसी के थ्रू हम इस expert द्वारा भेजी गई इस worksheet का अभ्यास करते हैं। भारी वस्तुओं पर गोला लगाओ। सबसे पहले देखिए, तराजू में हमने एक फ्रूट इधर रखा है और उधर लीव्स रखी है, यहाँ पे ऑरेंज है। तो बच्चों को समझाना है, जहाँ पे ऑरेंज है तो वो तराजू का जो पासा है वो नीचे हो गया है और जिस तराजू में लीव्स रखी है ग्रीन कलर की, उस तराजू का पलड़ा हल्का है। तो इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब हुआ कि जो तराजू का हिस्सा ऊपर की साइड है, ऊंच उठा हुआ है, वो हल्का है और जिस तराजू का हिस्सा नीचे की साइड झुका हुआ है वो भारी है। तो बच्चे इससे अपने आप सोचने लग जाएंगे कि अगर हमारा ये भारी है, ये हल्का है, तो आगे की चीज़ों में हमारा कौन सा भारी है और कौन सा हल्का है। सिर्फ बच्चों को आपको गाइड करना है, उन्हें बताना नहीं है, वो खुद सोचेंगे कि इसमें से कौन सा भारी है। जैसे कि इसमें एक एग्जाम्पल करके दिखाया गया है कि ऑरेंज और लीव्स में ऑरेंज वाला भारी है तो इसको सर्कल किया हुआ है पहले से ही और लीव्स हल्की है।
ऐसे ही सेकंड स्टेप में ये कप है और ये पेंसिल है, ये कप है और ये पेंसिल है। तो कप पेंसिल से हल्का है या भारी है, ये बच्चों से आपने पूछना है। आप उसको घर में रखी हुई सिंपल चीज़ है, कप भी होता है, पेंसिल भी होता है, तो उसके हाथ में देकर ये कंपैरिजन करवा सकते हैं। ऐसे ही हम स्कूल में भी ये एक्टिविटी करवा सकते हैं बच्चों से, जिससे उनको स्थूल चीज़ों से, मूर्त चीज़ों से उनको पता चले क्या भारी है और क्या हल्का है। तो बच्चों से कप और पेंसिल के बारे में अगर हम बात करेंगे, उनके हाथ में एक में कप दे दीजिए, एक हाथ में पेंसिल दे दीजिए, तो पता चल जाएगा कि कौन सा भारी है। इससे उनकी समझने की शक्ति और ज़्यादा विकसित होगी और वो अच्छे से उसको नए कंसेप्ट में यूज कर पाएंगे। तो इसमें कप भारी हुआ, हमने इसको सर्कल करना है। आगे है नेक्स्ट वाले में बैलून और इसमें फ्लावर पॉट है, गमला है। तो बैलून और फ्लावर पॉट में बच्चे इजीली से कंपैरिजन कर जाएंगे, बैलून हल्का होता है और फ्लावर पॉट भारी होता है। तो हमने भारी वस्तुओं पे सर्कल करना है, तो ये भारी पे हमने सर्कल किया। यहाँ पे फर है और एक पिक्चर में फर है और दूसरी पिक्चर ये ईंट है, ब्रिक्स। तो आप ये देखिए फर और ब्रिक्स में बच्चों से पूछिए क्या भारी है और क्या हल्का है। ये बहुत सुंदर एक्टिविटी है क्लास के लिए भी और घर में पेरेंट्स भी इसे आसानी से करवा सकते हैं। जैसे फर और ब्रिक्स में फर हल्का होता है और ये भारी होता है, तो हम बच्चों से ईंट से और कुछ हल्की चीज़ लीव्स वगैरह का भी कंपैरिजन करवा सकते हैं। नेक्स्ट में बॉल एंड बटरफ्लाई, तो बॉल और बटरफ्लाई में ये फुटबॉल है, फुटबॉल बटरफ्लाई में कंपैरिजन करते हैं तो बच्चे इजीली से समझ जाएंगे कि हाँ बॉल भारी है। बैट एंड बॉल, तो बैट एंड बॉल में इजीली से बच्चों को समझ आ जाता है और ये दोनों ऐसी चीज़ें होती है जो घर में भी अवेलेबल होती हैं और स्कूल में भी अवेलेबल होती है। तो ये बहुत सुंदर एक्टिविटी है बच्चे के माइंड को क्रिएटिव करने के लिए। तो बच्चों से पूछा जाए तो बैट और बॉल में क्या भारी है, तो बच्चे इजीली से जवाब दें कि बैट भारी है, तो भारी पे सर्कल करना है। Thank you.